निम्नलिखित रैखिक समीकरणों के युग्म को ग्राफीय विधि से हल कीजिए एवं हल की प्रकृति बताइए। यहाँ हमें दो समीकरण दिए गए हैं जिन्हें हमें ग्राफीय विधि से हल करना है और उसकी प्रकृति बतानी है। तो हम समीकरण नंबर एक को इस प्रकार लिखते हैं, x प्लस वाई बराबर तीन। हमें सबसे पहले समीकरण को किसी एक चर के बराबर पक्षांतरित करना है, तो हम x के बराबर इसको पक्षांतर करते हैं। तो x बराबर तीन बाएँ पक्ष में y प्लस है इधर, बाएँ पक्ष मान दाहिने पक्ष मानने पर माइनस वाई हो जाएगा। इसके अंदर हमें वैल्यू रख करके और कम से कम दो वैल्यू ज्ञात करनी है, क्योंकि किसी भी रेखाखंड को खींचने के लिए, किसी रेखा को खींचने के लिए हमें कम से कम दो बिंदुओं की आवश्यकता होती है। इसलिए हम इससे यहाँ एक टेबल बना लें जिससे दो बिंदु प्राप्त कर सकते हैं अपन। एक्स वाई दो बिंदु प्राप्त करने हैं, तो हम इस में y बराबर एक रखते हैं, y का मान एक यहाँ टेबल में एक रख दिया, तो x बराबर हमें प्राप्त होगा तीन माइनस y की जगह हमने एक रखा, तो तीन में से एक घटाने पर हमें प्राप्त हुआ दो। तो इस तरह से y का मान, x का मान प्राप्त हुआ दो। पुनः हम y का मान रखते हैं दो, तो दो रखने पर x का मान क्या प्राप्त होगा, x बराबर या तीन माइनस माइनस y की जगह दो, तो तीन में से दो घटाया एक, तो इस तरह से x का मान प्राप्त हुआ एक। इस तरह से दो बिंदु प्राप्त हो गए हमें। पहला बिंदु आया दो एक, दूसरा बिंदु हो गया एक दो एक दो। इस तरह से दूसरे समीकरण से भी हमें दो बिंदु प्राप्त करने हैं। तो दूसरे समीकरण से दो बिंदु प्राप्त करने के लिए हम यहाँ रखते हैं उसी समीकरण को भी x के बराबर करने के लिए तीन एक्स माइनस दो वाई बराबर चार। इसको x के बराबर करने के लिए तीन एक्स बराबर चार, पक्षांतर करने पर माइनस दो वाई है, इधर आने पर प्लस दो वाई, तीन यहाँ गुणा में है तो इसको भाग में भेज देंगे इधर, तो x बराबर हो गया चार प्लस दो वाई भाग तीन। इसमें हमें वैल्यू रखते हुए x के दो मान निकालने हैं, तो यहाँ एक सारणी बनाई, एक्स वाई। सर्वप्रथम हमने एक्स वाई का मान रखा एक, वाई का मान रखा एक, तो वाई का मान एक रखने पर एक्स का मान आएगा चार प्लस दो, वाई का मान रखा हमने एक, तो इंटू एक बटे हुए तीन बराबर चार प्लस दो एकम दो बटे हुए तीन बराबर ये हो गया चार दो छः बटे हुए तीन बराबर तीन का भाग देने पर छः में दो बार, तो एक्स का मान आ गया दो। अब हम इसमें मान रखें, जैसे y का मान रखें दो, तो यहाँ दो गुणा दो, दो दूनी चार, चार और चार आठ होते हैं, आठ में तीन का भाग पूरा पूरा नहीं जाता, इसलिए अब दो न रख करके दूसरा मान रखें, तीन रखें तो दो को तीन से गुणा दो तीन छः, छः और चार दस, दस में भी तीन का भाग पूरा पूरा नहीं जाता है, इसलिए दूसरा मान रखें चार, मान रखें यहाँ चार, x का मान चार रखने पर, सॉरी y का मान चार रखने पर x बराबर क्या है प्राप्त होता है, देखिए चार प्लस दो इंटू वाई का मान चार बटे हुए तीन, इसको हल करने पर x बराबर चार प्लस चार दूनी आठ बटे हुए तीन, चार और आठ बारह, बारह बटे हुए तीन, बारह में तीन का भाग देने पर चार, तो इस तरह से इसमें दूसरा मान प्राप्त हो गया चार। तो हमें दो बिंदु प्राप्त हुए, पहला बिंदु आ गया दो और एक, और दूसरा बिंदु आ गया चार और चार। अब इन बिंदु को ग्राफ में निरूपित करते हैं। ग्राफ में खींचने के लिए हम ग्राफ पेपर में एक ऊर्ध्वाधर रेखा खींचेंगे और एक क्षैतिज रेखा खींचेंगे। ये ऊर्ध्वाधर हो गई, एक रेखा है जो क्षैतिज रेखा खींचते हैं। जहां ये दोनों रेखाएं काटती है वो इसका मूल बिंदु हो गया जिसको ओ से लिखते हैं। क्षैतिज रेखा को एक्स एक्सिस, एक्स डैश, और इधर हो गया वाई डैश और ये हो गया वाई।
यहाँ पैमाना पैमाना एक सेंटीमीटर बराबर एक इकाई। पैमाना आवश्यकता आवश्यकता अनुसार छोटा बड़ा लिया जा सकता है, एक सेंटीमीटर बराबर दो इकाई भी लिखा, लिया जा सकता है और दूसरी इकाइयाँ भी ली जा सकती है। तो यहाँ जैसे अपन यहाँ से यहाँ तक एक सेंटीमीटर एक, यहाँ <clears throat> एक से दो दो सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर, यहाँ पर चार, ये पाँच सेंटीमीटर। इधर एक्स का होगा माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच। वाई एक्सिस पर एक, दो, तीन, चार, यहाँ पाँच। वाई के ऋणात्मक एक्स पर माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार और माइनस पाँच। यहाँ हमें पहली रेखा से प्राप्त बिंदु है दो और एक और एक और दो, और दूसरी रेखा से हमें बिंदु जो प्राप्त हुए थे वो है दो, एक और चार और चार। तो हम पहली रेखा के बिंदु दो और एक को ग्राफ निरूपित करने के लिए पहले हमें x का मान दो दे रखा है, तो x अक्ष पर दो यहाँ दो यहाँ से y अक्ष पर चलेंगे अपन एक, तो y अक्ष पर ऊपर यहाँ से एक, तो यहाँ से एक सेंटीमीटर चलने पर यह पहला बिंदु आ गया एक और दो। दूसरा बिंदु है एक और दो, यानी x का एक और y का दो, तो यहाँ ये x axis पर एक और y पर एक और ये दो, ये दूसरा बिंदु आ गया। इस तरह से दोनों बिंदुओं से गुजरती हुई रेखा खींचने पर मैं इसका रेखा रेखीय रूपांतर प्राप्त होता है। ये पहली रेखा का आ गया पहले समीकरण का। अब दूसरे समीकरण का निरूपित करने के लिए यहाँ x का मान दो है, तो x का मान दो और y का मान एक, तो x का मान दो और y का मान दो, वो पहला बिंदु आ गया, तो अपन यहाँ इसमें एक और बना देते हैं। दूसरा x का चार और y का भी चार, तो x का चार और y x पर चार, तो यहाँ से x अक्ष पर चार गिन लें, यहाँ एक दो तीन और चार, ये y के चार के सीधे में आ गया, तो ये पॉइंट आ गया दूसरा।
इसको भी अपन स्केल की सहायता से मिला देते हैं। तो इस तरह से दूसरी रेखा भी हम खींच सकते हैं, दूसरे समीकरण की रेखा खींच दी। इस तरह से हम देखते हैं कि ग्राफ से हल, तो यहाँ सबसे पहले ग्राफ से हल लिखें तो ग्राफ से हल, ग्राफ से हल वो बिंदु होगा जहाँ दोनों रेखाएँ प्रतिच्छेद करती है। तो ये रेखा यहाँ प्रतिच्छेद करती है, ये प्रतिच्छेद बिंदु हो गया। तो इसको यहाँ से देखें अपन तो x x पर आता है दो, तो x बराबर दो प्राप्त हुआ और y बराबर यहाँ से y x पर वैल्यू आई एक, तो y का मान प्राप्त हुआ एक। ये ग्राफ से हल हुआ। और इसकी नेचर देखें तो दोनों रेखाएँ प्रतिच्छेदी है, तो रेखाएँ यहाँ इसका नेचर में दूसरी बात अपने को लिखनी है, रेखाएँ प्रतिच्छेदी, ये दो बातें हमें इसमें लिखनी है।